इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं। दिन दस मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ। मैं घोशना करता हूँ कि इश्वर मेरे जीवन के लिए अपनी योजना को तेज करता है। क्योंकि मैंने उस पर अपना भरोसा रखा है। मैंने जितना संभव हो सका अपने सपनों को तेजी से पूरा किया। बाधाओं को दूर करने, रिंड से बहार निकलने यहां सही विक्ति से मिलने में सालों नहीं लगते। इश्वर ने मुझे आस्था और विश्वास से अभी जीत दिलाई है। यहां मेरी घोषना है। 10 अगस्त 2021 दिव्य स्वास्त की स्विकारुपती। मैं मसी एशू में इश्वर की धार्मिक्ता हूँ। मैं पाप के लिए तो मर गया पर इश्वर के लिए जीवित हूँ। मेरा शरीर का हर एक सदस्य, धार्मिक्ता के उक्करन के रूप में परमेश्वर को सोपे जाते है। इसलिए पाप मेरे शरीर में राज्य नहीं कर सकता, क्योंकि पाप की प्रकृति को परमेश्वर के धार्मिक्ता के सभाव के साथ प्रतिस्थापित, अतिक्रमित या प्रतिस्थापित कर दिया गया है, आमेन. मैं जैसा कहूंगा, मुझे एसु के नाम पर वही मिलेगा. मैं जाती का कृपा पातर हूं एसु के नाम पर, मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं, ना कि जो मैं देखता हूं एसु के नाम पर, मैं एक अनमोल बीज हूं एसु के नाम पर, मुझे अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है, मेरे मैं पौधों के रश से भरा हुआ हूँ और बुढ़ापे में भी प्रभू में हरा हूँ मैं ताजा और सम्रद होंगा मेरा पत्ता कभी नहीं मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एसु के नाम पर करता हूँ संपन हो जाता हूँ एसु के नाम में चीजे हमेशा मेरे लिए काम कर रही हैं मैं मसी एसु में हर आध्यात्मिक आशिरवा स्विकार करता हूँ एसु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूँ मैं आत्मा हूँ मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को आग्या देती है. मेरा अंतरमन सुनता है, पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पालन करता है. इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में स्पष्ट और व्यक्त है मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मनोभाव से बात करता हूं मसी के मनोभाव के तरह परिपूर्ण हो जा और मैं तुम्हें ईश्वर के शब्द द्वारा संरेखित करने की आग्या देता हूं। मैं अपने कांडरा, अर्था सनायू और नसों के लिए जीवन बोलता हूं। मैं अपनी मान स्पेशियों और स्नायू बंधन को ताकत बोलता हूं। मैं अपने दिल से बड़ी जीवन सक्ति की बात क्याता हूं। मैं सामानने वेंटिलेशन, अर्थात, वायू संचार और छड़काव अनुपात बनाया रखने के लिए अपने फेफडों और उतकों से बा जोड और उपास्थी संद्रेखित, मजबूत और द्रड़ है। मेरी उंगलियां उतकुष्ट रूप से कारे करती हैं। मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती हैं। मेरे कान इस्टतम काम करते हैं। मेरी तवचा एक नए जन्मे बच्चे और ईश्व की सुन्दर्ता के समान चिक्री स्वस्थ है। मेरे बाल कोश कड़े हो गया है। मैं अपने बालों को अपने जगह में रहने के आग्या देता हूं। जहां विकास की आवशक्ता होती हैं। मैं अपने कोश में वृध्धी जारी करता हूं। मेरे दात, मसूडे, जवा, बं इंद्र और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है। मेरे सभी हार्मोन और नियूरोकेमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामान जिस्व में हैं। और अपने कारियों को सामानी रूप से निश्पादित कर रहा पाचन तंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने और सोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षन है। और चयापचय अप्षिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उस सर्जित होते हैं। मेरी प्रजनन प्रणाली प्रयात्त मात्रा और गतिशिल्ता सुक्राणों का उत्प उत्पादन और जमा कर रही है। मेरी प्रजनन प्रणाली समय पर अंडे की कोशिकाव का उत्पादन कर रही है। जन्म तक ध्रून की रक्षा और पोशन करती है। मेरे शरीर का हर एक अंग हर एक कोशिका ठीक उसी तरह कारे करता है। जिस तरह से ईश्वा ने इसे कारे क करने के लिए रुपांकित किया है एसो के नाम पर मैं अपने शरी में किसी भी तरह की खराबी और कुरुपता को रुखता हूं हालेलुया आमेन, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पिता ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पवित्र आत्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है, आमेन, सालोम, हालेलुय झाल झाल झाल